तो VESTIGIAL organ के बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। अभी अभी हमने देखा जो VESTIGIAL organs हैं इंसानों को काम के नहीं है। अगर इंसानों को काम के नहीं है तो फिर वो किसको काम के भाई? अगर तेरे को काम के नहीं है, मेरे को काम के नहीं है, तो किसको काम आता है वो सब? देखते किसको काम आता है। जो सबसे पहले हमने VESTIGIAL organ देखा वो था अपेंडिक्स। अपेंडिक्स इंसानों में तो काम नहीं आता अभी, क्योंकि हम लोग पहले जो है कच्चा खाना खाते थे तो उसके अंदर सेलुलोज होता था, उसको डाइजेस्ट करने के लिए काम आता था। लेकिन आज जो ऑर्गेनिजम्स कच्चा खाना खाते हैं जैसे कि काओ, बफेलो, गोट्स, उनको रूमिनेंट्स बोलते हैं। रूमिनेंट्स का मतलब ये होता है वो कंटिन्यूअसली चबाते रहते हैं, पगुराते रहते हैं कंटिन्यूअसली। देखो ये गाय देखो कैसा कर रहा है, देख लिया। तो अभी सिंपल सी बात है, अभी गाय या बैल को भूख लगा तो क्या ऑर्डर लगेंगे, जोमेटो स्विगी का ऑर्डर लिखेंगे, हेलो भाई जल्दी आ जाओ, 30 मिनट में ऑर्डर नहीं आया तो पैसा नहीं देगा। ऐसे सब नहीं चलता ना उनके केस में। उनके केस में ये है कि उनको जो मिला वो खाएंगे और कच्चा खाना खाएंगे। और कच्चा खाने के वजह से जो लीव्स होते हैं, लीव्स के अंदर सेल्यूलोज होता है एंड सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करने के लिए हमारे पास अपेंडिक्स होता है। तो इन लोग क्या करते हैं, लीव्स ज्यादा खाते हैं, इसलिए इनको अपेंडिक्स काम का है। तो इनके लिए वो VESTIGIAL organ है कि नहीं है? नहीं है। इनके लिए ये क्या ऑर्गन है? यूजफुल ऑर्गन है, it is useful. अभी वैसी ही बात करेंगे हम लोग टेल बोन की। देखो टेल बोन उनको ही काम का है जिनको टेल है। अभी तुम्हें टेल है क्या? अरे नहीं है, फिर से क्यों देख रहा है, टेल नहीं है। टेल नहीं है तो इसका मतलब टेल बोन तुझे कोई काम का नहीं है, ना ही मुझे कोई काम का है, ना ही कैमरा मैन को कोई काम का है। तो टेल बोन किसको काम का है? जिसको टेल है। तो हमने देखा मंकी को टेल होता है, हमने देखा कैट को टेल होता है। जो टेल होने की वजह से ना उनका बॉडी बैलेंस रहता है, एक फैक्ट है, टेल होने की वजह से उनका बॉडी बैलेंस होता है, तो उनको टेल काम का है। अभी ईयर पिन्ना, ईयर पिन्ना यानी कि ये वाला पार्ट ईयर का, ये वाला पार्ट ईयर का जो है हमसे ज्यादा किसी और को काम आता होता है एलिफेंट्स। तो एलिफेंट्स और बहुत सारे अलग एनिमल्स हैं। एलिफेंट्स को काम इसलिए आता है, एलिफेंट क्या करता है पता है, एलिफेंट को ना पता चल जाता है। एलिफेंट जब जंगल में जा रहता है, अगर शेर किसी रीजन में और शेर दहाड़ा तो एलिफेंट के कान बड़े होते हैं और मूवमेंट करते रहते हैं, उस कान के वजह से ना वो पता चल जाता है कि ये एरिया शेर का है और वहां गया तो या तो जिंदा हूँ, या तो घायल होके आऊंगा, या तो मर के आऊंगा, तो इसीलिए उनको काम का है। तो VESTIGIAL कंप्लीट होते ही हमारे पास अगला पार्ट है, that is paleontological evidence. मुझे ये बताओ, तुमने डायनासोर देखा है? नहीं देखा। तुम्हारे माँ बाप ने डायनासोर देखा है? नहीं देखा। जिस साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया है उसने डायनासोर देखा क्या? नहीं। तो तुम कैसे मानते हो डायनासोर है? <laughs> pintu किधर गया? pintu, pintu क्या लगता है डायनासोर है?
नहीं बताएगा।
मार रे pintu जा, कोई काम का नहीं तो ठीक है। अब देखते हैं डायनासोर का आवाज कैसे होता है, बच्चों लोग जानते हो क्या? हो सकता है डायनासोर का आवाज इतना भयंकर ना हो के एकदम बच्चे जैसा हो, हो सकता है डायनासोर का आवाज ऐसा हो।
या हो सकता है ऐसा हो, या हो सकता है ऐसा हो। अब मैं बताता हूँ डायनासोर का आवाज कैसा है वो हम लोग को पता ही नहीं। तो डायनासोर का आवाज जो पिक्चर में आता है वो सब कहाँ से देते हैं? वो सब उन लोग टोटोइस का आवाज ले लेते हैं या अलग अलग डरावनी आवाजें उन लोग क्रिएट करते हैं, लेकिन डायनासोर का असली आवाज किसी को भी नहीं पता है। अब देखो तो इसका मतलब हम लोग को ये पता चल गया कि डायनासोर हमने देखा नहीं है, लेकिन डायनासोर के फॉसिल्स प्रेजेंट है हमारे पास। अब ये फॉसिल्स क्या होता है? फॉसिल्स यानी कि जो भी रिमेनिंग पार्ट है ऑर्गेनिजम्स के, प्लांट या फिर एनिमल के जो भी रिमेनिंग पार्ट है जो जमीन के अंदर दफन हो गए हैं या फिर get buried into the soil, they called it as fossils. तो फॉसिल्स जो जमीन के अंदर मिलेंगे, जैसे कि जो बोन्स वगैरह होते हैं, वो जमीन के अंदर मिलते हैं। जमीन के अंदर मिलने के बाद ही तो साइंटिस्ट जो है पता करते हैं भाई किसका बोन है, ये देखो किसका बोन है, अरे ये तो मधुमक्खी का बोन है, मधुमक्खी का, अरे मधुमक्खी का बोन ही नहीं होता। ये जो बोन है उनको देख के पता चल जाएगा कि ये डॉग का है, कैट का है, शेर का है कि डायनासोर का है। तो वो कैसे पता चलेगा? वो साइंटिस्ट जब उसका बोन लेंगे और पता करेंगे, उसके ऊपर डिस्कवरी सब होगा, तब जाके उन लोग बता सकते हैं। अच्छा, ये ऐसा हो सकता है कि बोन कितने साल पहले का पता चलेगा? हाँ, पता चल सकता है। तो thanks to Willard Libby, Willard Libby ने एक मेथड दिया जिसका नाम है कार्बन डेटिंग मेथड। तो कार्बन डेटिंग मेथड से ना ये बताया जा सकता है कि ये ऑर्गेनिज्म का बोन जो है जमीन के अंदर कितने टाइम से रखा हुआ है। यानी कि अगर मैं एग्जांपल लेता हूँ, यहाँ पर एग्जांपल में ऊपर लिख रहा हूँ, ये जमीन है, मैंने क्या किया, pintu को बहुत मारा और मार मार के pintu को मार डाला, और pintu को मार के ना तो जमीन के अंदर दफना कर दिया मैंने। pintu, ये पत्थर वत्थर लिखा है रिप, रेस्ट इन पीस, ठीक है। और यहीं पर साइड में ना एक बड़ा सा डायनासोर है, मैं अभी डायनासोर कैसे बनाऊं, ये ऐसा डायनासोर का बोन है, ये टेल, ये डायनासोर की हड्डी जमीन के अंदर है। अब क्या हो गया ना, साइंटिस्ट वगैरह एक्सकवेशन टीम है, एक्सकवेशन टीम को यहाँ पर टू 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 आवाज बजा, देखा जमीन के अंदर कुछ है, देखते हैं क्या है जमीन के अंदर। तो जैसी जमीन के अंदर खड्डा किया और देखा ये तो डेड बॉडी है, और डेड बॉडी पूरा मर क्या हो गया, डीके हो गया है और उसका बोन बचा है। और जब बोन का कार्बन डेटिंग मेथड पता किया और तब जाके पता चला तो pintu तो एक महीना पहले ही मरा था, ओ यानी कि pintu को मर के एक महीना ही हो गया। तो वहीं पर उन लोग डिस्कवर करते करते थोड़ा आगे पहुंचे और जब एक्सकवेशन किया, इतना पार्ट बाहर निकाला, अरे ये बोन है, उस तो अलग जानवर का बोन है, देखते हैं कार्बन डेटिंग मेथड से पता चल गया, अरे ये बोन जो है बहुत टाइम पहले का है, कितने करोड़ साल पहले का है, यानी कि आज का बोन नहीं है। और उतने करोड़ साल पहले कौन सा ऑर्गेनिज्म आया था? करेक्ट, that is dinosaur. तो ये सारी चीजें हम लोग को Paleontological evidence में पढ़ने के लिए मिला। आगे और भी एविडेंस है, आगे और भी एविडेंस है जहां पर आप लोग को एम्ब्रियो के बारे में पढ़ने मिलेगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट है। तो आगे ये सब एकदम प्रॉपरली लिख लो, आगे बने रहो, आगे और पढ़ते हैं हम लोग एकदम डिटेल में फुल एनालिसिस करके। ये एकदम प्रॉपरली लिख लीजिए आप। जैसे Paleontological evidence खत्म किया, उसके बाद अगला एविडेंस है Connecting links, connecting links evidence के अंदर ना एक वर्ड छुपा हुआ है, वो है कनेक्शन। ये कनेक्शन कैसा कनेक्शन है, क्या वायर का कनेक्शन है या कौन सा कनेक्शन है, या फिर ये दो मार्कर का? तो कनेक्शन यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर जो कनेक्शन होगा ना वो दो ऑर्गेनिज्म के बीच में होगा बच्चों, ये याद रखना, दो ऑर्गेनिज्म के बीच का कनेक्शन होगा और उनके पास सिमिलर मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स होंगे। जैसे कि हम लोग बात करते हैं यहाँ पर, अगर मैं बोलूँ banana milk shake, banana milk shake के अंदर ना दो चीजें, एक है हम लोग जानते हैं that is banana और एक है मिल्क। तो जो बनाना मिल्क शेक बना है वो इन दोनों के मिक्सचर से बना है, यानी कि एक चीज बनी है वो दो चीजों से बनी है, एक ये एक ये। तो यहाँ पर मैंने लिखा है plants and animal shows some morphological characters by which they can be related to different group, hence they are called connecting links। कुछ नहीं है उसका मतलब यही है कि ऑर्गेनिज्म के बीच में क्या होगा, कनेक्शन होगा। तो दो ऑर्गेनिज्म मिलके एक ऑर्गेनिज्म बनाएंगे, वही CONNECTING links है। जैसे कि हम लोग ने एग्जांपल देखा डक बिल्ड प्लेटिपस। अच्छा मैं तुम लोगों को क्वेश्चन पूछता हूँ, ऐसा कौन सा जानवर है जो अंडा भी देता है और दूध भी देता है? सोच के बताओ, कमेंट करो। सोच लिया क्या? दूध वाला नहीं, दूध वाला नहीं, ठीक है। और दुकान वाला? अरे वो तो बिल्कुल भी नहीं। तो इसका आंसर है डक बिल्ड प्लेटिपस। क्यों सर डक बिल्ड प्लेटिपस क्यों है बच्चों? ये देखो, इसके पास दो कैरेक्टरिस्टिक्स है, एक है रेप्टाइल्स का और एक है मैमल्स का। अभी रेप्टाइल्स यानी कि रेप्टाइल्स के पास जो मेन कैरेक्टरिस्टिक्स है वो अंडे देना, तो डक बिल्ड प्लेटिपस अंडे देता है। एंड मैमल्स का मेन कैरेक्टरिस्टिक्स ये है वो प्रोड्यूस मिल्क, यानी कि वो अपना मिल्क प्रोड्यूस कर सकता है, यानी कि उसके पास मिल्क प्रोड्यूस करने के लिए मैमरी ग्लैंड्स होते हैं। एंड उसके बॉडी के ऊपर प्रेजेंस ऑफ हेयर होते हैं, बॉडी के ऊपर हेयर, यानी कि सर ये दोनों कैरेक्टरिस्टिक्स मैमल्स का है, ये कैरेक्टरिस्टिक्स रेप्टाइल का है। एक ऑर्गेनिज्म बना जिसके पास दो कैरेक्टरिस्टिक्स है, वो है रेप्टाइल्स का और मैमल्स का, इसीलिए ये एक कनेक्शन लिंक है। अब एक और चीज यहाँ पर देखो, पेरीपेटस। पेरीपेटस के पास ना दो चीज का कनेक्टिंग लिंक है, that is annelid और आर्थ्रोपॉड। एनिलिड, अभी एनिलिड क्या होता है? ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसके बॉडी सेगमेंटेड है। सेगमेंटेड यानी कि जैसे कि फॉर एग्जांपल ये एक ऑर्गेनिज्म है, उसके बॉडी के ऊपर बहुत सारे क्या रहेंगे हिस्से, अलग अलग हिस्से होते हैं, ऐसे हिस्से होंगे अलग अलग, तो इसीलिए हम लोग इसको बोलते हैं सेगमेंटेड बॉडी। और उसके पास एक और कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो थिन क्यूटिकल। क्यूटिकल मतलब क्या होता है, बॉडी के ऊपर ना एकदम थिन लेयर होगा, एकदम पतला सा लेयर होगा। And parapodia, parapodia is nothing but its leg. तो ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स इसके पास एनिलिड्स के, एंड ना इसके पास आर्थ्रोपोड्स के भी कैरेक्टरिस्टिक्स है। देखो आर्थ्रो का मतलब होता है ज्वाइंट एंड पॉड्स का मतलब होता है लेग्स, तो इसके पास जॉइंट लेग्स भी है। एंड उसी के साथ साथ ये एक अलग टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम शो करता है, जो ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। जब तुम लोग 11th में जाओगे तो बायोलॉजी में तुम लोगों को कॉकरोच के बारे में पढ़ने मिलेगा, वहां पर तुम लोग को ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम और डिटेल में पता चलेगा। एज वेल एज उसके पास ट्रैकियल रेस्पिरेशन होता है। ट्रैकिया हम लोग जानते हैं यहाँ पर होता है, तो ट्रैकियल रेस्पिरेशन है कि सांस लेने के लिए उसके पास वो रीजन प्रेजेंट है। एज वेल एज मैंने यहाँ पर लिखा जॉइंट लेग्स, जो इसका मेन कैरेक्टरिस्टिक्स है that is arthropod का।
एंड यहाँ पर मैंने एक लिखा है that is lung fish, तीसरा एग्जाम्पल है लंग फिश। अच्छा, दुनिया का सबसे बड़ा फिश कौन सा है? चलो आंसर बताओ। बता दिया सभी ने, WHALE बोला होगा। एग्जैक्टली गलत, WHALE नहीं है। तो अब बच्चे लोग सोच रहे हैं, बच्चे लोग घबरा गए कि WHALE आंसर नहीं है तो क्या होगा। सोचो, मैं आगे बताता हूँ, वो अगले वीडियो में पता चलेगा तुम लोग को, या फिर अगले पार्ट में पता चल जाएगा। तो देखो लंग फिश, तो हम लोग सिंपल सी बात है, हम लोग जानते हैं अगर फिश है तो इसके पास फिश का कैरेक्टरिस्टिक्स होना चाहिए। लेकिन सर ऐसा कौन सा फिश है जिसके पास लंग्स है? फिश के पास सांस लेने के लिए या फिर रेस्पिरेशन करने के लिए ना उसके पास गिल्स होते हैं। गिल्स क्या होता है जानते हो? नहीं देखा है? ये देखो गिल्स, देख लिया। तो गिल्स जो है उनके पास प्रेजेंट होते हैं, जिसके वजह से वो क्या करते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं। उनके पास नाक या फिर लंग्स नहीं होता है। तो लंग्स जो कैरेक्टरिस्टिक्स है ना, लंग्स मैमल्स का कैरेक्टरिस्टिक्स है, या फिर एम्फीबियंस एनिमल जो होते हैं ना उनके पास भी लंग्स होता है। तो इसके पास दो कैरेक्टरिस्टिक्स है, एक एम्फीबियन एनिमल्स का और एक है फिश का। फिश का कैरेक्टरिस्टिक्स ये है कि उन लोग जो है वो यहाँ पर रहते हैं, क्या बोलते हैं, पानी के अंदर। एंड एम्फीबियन दोनों जगह रहता है ना। देखो एम्फी का मतलब होता है बोथ एंड बायंस का मतलब होता है लाइफ। तो ये दो लाइफ जीता है। कौन सा एनिमल जो एम्फीबियन है, सिर्फ और सिर्फ एम्फीबियन कौन सा एनिमल है? करेक्ट, हमने देखा ना, उसका नाम है frog. Very good. And fish का तो बहुत सारे एग्जाम्पल है, लेकिन WHALE मत लिखना, whale is not a fish. तो WHALE क्या है पता चलेगा आगे, वेट करना पड़ेगा उसके लिए। अच्छा, अब यहाँ पे हम लोग को ये पता चल रहा है, यहाँ पर ये पता चल रहा है कि जो ऑर्गेनिज्म है वो एक दूसरे से इवॉल्व हुए, इवॉल्व हुए यानी कि एक जगह से आए हैं। तो यहाँ पर हम लोग को ये पता चला कि मैमल्स जो है, मैमल्स जो कहाँ से है, मैमल्स आए हैं रेप्टाइल से। तो mammals evolve from reptiles. And जो एम्फीबियंस आए हैं वो कहाँ से है, एम्फीबियंस are evolved from कहाँ से आए, अभी अभी हमने देखा फिशेस से, या फिर फिशेस के परिवार को हम लोग बोलते हैं पाइसेस। अच्छा, ये सारी जो वर्ड्स है, जैसे कि हमने देखा यहाँ पर एम्फीबिया, सॉरी रेप्टाइल्स देखा हमने, यहाँ पर मैमल्स देखा, यहाँ पर पाइसेस देखा, यहाँ पर एम्फीबियन देखा, यहाँ पर आर्थ्रोपॉड, एनिलिड्स, ये सारे चैप्टर, ये सारे जो पार्ट है ना आपको चैप्टर नंबर 6 एनिमल क्लासिफिकेशन में पढ़ने के लिए मिलेंगे। जब वो चैप्टर के पास जाएंगे ना हम लोग और डिटेल में पढ़ेंगे, और बहुत सारे डिटेल में। तो यहाँ पर हम लोग को ये पता चल गया है कि जो मैमल्स आए हैं वो कहाँ से इवॉल्व हुए हैं सर, वो कहीं से भी नहीं, that is they are evolve from reptiles and amphibians are evolve from Pisces. और हम लोग को यहाँ पर ये भी पता चल गया है कि WHALE जो है वो मछली नहीं है, तो WHALE क्या है वो आगे वाले पार्ट में देखना पड़ेगा। तो अब देखते हैं लास्ट एविडेंस, जो सिक्स्थ एविडेंस हमारे पास प्रेजेंट है, <clears throat> that is embryological evidence. तो EMBRYOLOGICAL evidence के अंदर यहाँ पर एक वर्ड छुपा है, that is embryo. ये एम्ब्रियो का मतलब क्या होता है बच्चों, आप जानते हो? एम्ब्रियो का मतलब होता है एम्ब्रियो, इसको हिंदी में बोलते हैं गर्भ। गर्भ का मतलब हमने पढ़ा है, एक हमने जानते हैं प्रेग्नेंट वुमन को बोलते हैं गर्भवती। इसका मतलब she carries embryo in their womb, यानी कि उनके वॉर्म के अंदर एम्ब्रियो। तो एम्ब्रियो कैसे बनता है हम लोग जानते हैं, ये सपोज ये ओवम है एंड हम जानते हैं this is sperm.
ठीक है, दोनों मिलेंगे तो फर्टिलाइजेशन होगा। तो इन दोनों जब मिलते हैं यूनियन होता है, तो उस प्रोसेस का नाम होता है फर्टिलाइजेशन। एंड वो फर्टिलाइजेशन होने के बाद क्या बनता है, पहला वाला that is zygote बनता है। एंड जाइगोट बनने के बाद जो ये डेवलप हो जाता है, डेवलप होने के बाद एम्ब्रियो बनता है। एंड एम्ब्रियो आगे डेवलप होके क्या बनाता है, फीटस। और फीटस is nothing but एक छोटा बेबी जो वॉर्म के अंदर है। एंड जब ये बेबी बाहर बॉर्न हो जाता है इसको हम लोग बोलते हैं इन्फेंट। एंड जब एक साल का हो जाता है तो हम लोग उसको बोलते हैं न्यू बॉर्न, सॉरी बेबी। यानी कि एक ही बेबी, यानी कि एक ही बच्चा है, उसको अलग अलग स्टेजेस पे अलग अलग नाम है। जब फर्टिलाइजेशन हुआ तो जाइगोट, जब थोड़ा ग्रो होने लग गया, जब से काजू जैसा दिखता है, काजू शेप का दिखता है स्टार्टिंग में, तो उसको बोल दिया एम्ब्रियो। फिर जब उसका हाथ पैर सब दिखने लग गए तो फीटस, जब बॉर्न हो गया तो इन्फेंट, जब एक टाइम आ गया तो उसको बोलते बेबी। यानी कि इतना टाइम स्पैन लगता है। अब देखते हैं ये लास्ट एविडेंस है, एम्ब्रियो का और एविडेंस का क्या लेना देना है। एविडेंस यानी कि इवोल्यूशन का और एम्ब्रियो का क्या लेना देना है, उसका लेन देन यही है, बस इतना याद रखिए। जहाँ पे अगर तुम लोग ये डायग्राम देखोगे, यानी कि यहाँ पर जो पिक्चर दिख रहा हो, पिक्चर स्क्रीन पे देखो, उस पिक्चर में आप लोग जब नोटिस करोगे तो आपको देखो स्टेजेस, यानी कि पहले स्टेजेस, हर एक पहले स्टेज में हर एक ऑर्गेनिज्म 9 जैसा दिख रहा है, यानी कि हर एक ऑर्गेनिज्म सेम दिख रहा है, चाहे वो ह्यूमन का हो, टोर्टोइज का हो, सुअर का हो, या फिर पिग का हो, पिग बोलेंगे हम लोग, पिग का हो या पिंटा का लड़का हो, ठीक है, जो भी हो, पहले स्टेजेस में हर एक एम्ब्रियो क्या दिखता है, सिमिलर दिखता है। सर सिमिलर दिखता है और धीरे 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 जैसे अलग अलग स्टेजेस आते हैं वो क्या होता है, डिसअपियर, यानी कि अलग हो जाता है। तो मेन चीज कहने का यहाँ पर ये है कि इनिशियल स्टेज में क्या था, वो सेम था, और जैसे जैसे ग्रो कर रहा है वो धीरे धीरे अलग हो जा रहा है। तो जब इनिशियल पीरियड में हर एक, यानी कि इंसान का हो या कोई भी बच्चा हो, ठीक है, इंसानी स्टार्टिंग पीरियड में हर एक ऑर्गेनिज्म जो है उनका एम्ब्रियो सिमिलर था, और सिमिलर होने की वजह से वो एक क्या एविडेंस है, किसका, इवोल्यूशन का एविडेंस है, इवोल्यूशन का एविडेंस है। And this indicates that similarities in initial stages of development indicate common origin of animals. यानी कि यही एक हमारे पास प्रूफ है, ऐसे 6 टाइप्स के प्रूफ है जिससे हमें पता चला कि हम सारे एक ही ओरिजिन से आए हैं। जो स्टार्टिंग का ओरिजिन था उसका नाम क्या था, first living material, that is very good, protoplasm. तो इन छह एविडेंस में से कोई भी एक एविडेंस पेपर में आ सकता है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट मुझे इस साल VESTIGIAL organ लग रहा है, एज वेल एज उसी के साथ साथ हम लोग देखेंगे तो कनेक्टिंग लिंक भी इंपॉर्टेंट है। तो मैं इतना बोलता हूँ कि हर एक चीज़ प्रॉपरली नोट डाउन कर लेने का, हर एक चीज़ प्रॉपरली पढ़ लेने का। एक बार QUICK RECAP कर लेते हैं ऑल एविडेंस का। तो टोटल हमारे पास 6 एविडेंस थे, यस और नो? यस, 6 एविडेंस थे। पहला एविडेंस का नाम था मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस, दूसरा एविडेंस का नाम था anatomical evidence, very good. Third evidence का नाम था VESTIGIAL organ, जहां पर हमने देखा ऑर्गन जो है काम के नहीं होते। फिर उसके बाद फोर्थ एविडेंस हमने देखा that is paleontological evidence. Paleontological evidence के बाद हमने देखा फिफ्थ वाला कनेक्टिंग लिंक।
हमें यहाँ पर पता चला ना, अगर किसी ने क्वेश्चन पूछा ऐसा कौन सा ऑर्गेनिज्म है या फिर ऐसा कौन सा एनिमल है जो दूध भी देता है दही भी देता है, सॉरी जो दूध भी देता है और अंडे भी देता है, उसका एग्जाम्पल है, उसका नाम क्या है? Very good, duck billed platypus, क्योंकि उसके पास रेप्टाइल्स का भी कैरेक्टरिस्टिक्स है और उसके पास मैमल्स का भी कैरेक्टरिस्टिक्स है। रेप्टाइल्स का कैरेक्टरिस्टिक्स ये था उसके पास कि वो अंडे दे सकता है, और मैमल्स का कैरेक्टरिस्टिक्स ये था कि वो अपना ओन मिल्क प्रोड्यूस कर सकता है। एंड लास्ट वाला जो हमने देखा that is embryological evidence, ठीक है, एकदम प्रॉपरली नोट डाउन कर लेना। और हमने जो भी जितना भी वीडियो सब पोस्ट किया है, अपलोड किया है, उसके ऊपर बहुत अच्छे रिस्पॉन्स आ रहे हैं, ठीक है। I thank you all, मुझे बहुत अच्छा लगा आपका रिस्पॉन्स देख के, आपके कमेंट्स देख के। अभी आने वाले पीरियड में हम लोग और वीडियोस बनाते रहेंगे, 10th, 11th, 12th हर एक का वीडियो बनते रहेगा। और तुम लोग ना अच्छे से नोट डाउन करना, जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ एकदम प्रॉपरली नोट डाउन कर लेने का, क्योंकि यही जो है तुम्हें डिसिप्लिन में रहेगा, यही सब चीज़ों की वजह से तुम डिसिप्लिन में रहोगे। एंड जितना अच्छे से प्रैक्टिस करोगे उतना परफेक्ट बनोगे। Practice makes man and women both perfect, remember this thing, okay. ये सारे के सारे एविडेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, एविडेंस हमने कवर किया है। That's it, thank you. Subscribe करो, शेयर करो, कमेंट करो, एंड thank you all.